प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी के जनम दिन पर आईजित जनम दिन पक्वारपर भाश्पा के पूर्वसांसर और मशूर राम कथा वाचक डॉक्टर राम विलास दास विदानती ने राम मंदिर मामले पर बड़ी बात कही। डॉक्टर राम विलास विदानती ने कहा कि पूर प्रधान मंत्री स्वर्गी अटल विहरी वाचपई ने सर्यो तट पर भाविशिवारी की थी कि भाश्पा में एक ऐसा निता आएगा जो हर समस्या के समधान के साथ आयोध्या में भवे राम मंदिर बनने का रास्ता प्रश रई कर दूरु ऊचुका है प्रधान मंत्री मनें नरेंदर दामो विद्दास मोदी के जन्म के अवसर पर एक प्रकोडा बनाया जा रहा है कि भारत के प्रधान मंत्री ने यहीं Box की सब को आपस में नरेंद दामुदर्दास मोदी जी हैं मुझे याद है परभंस राम चंद्रदास जी महराज जो हमारे राम जोही नियास के अध्यक्ष थे उनकी अंतेष्टी में जब अटल भिहरी बाजपेई जी जय जोध्या आये थे और परभंस जी की चिता जल लही थी उस समय अटल भि की समस्याओं का समधान करेगा और अजोध्या में भभ की रामलाला की मंदिर का निर्माण होगा कि यह जैसुरी राम की बाजपेई ने उसमें जो कहा था आज अटल भिहरी बाजपेई का वहवा के सर्यू के तट पर कहा हुआ चरितार्त हो रहा है लोहों ने यह इस्वास नहीं किया था कि राम की जन भूमी पर कभी भब राम लाला का मंदिर भी बनेगा लेकिन अटल विहरी बाजपे कि वह भैविश्माडिया चरितार्थ हो गई कि 370 धारा समाप्त हो गई 35 समाप्त हो गया तीन तलाक समाप्त हो गया और जिसकी कलपना किसी नहीं किया था राम पर भभ्य राम लिला की मंदिर का निर्वान की प्रारम हो गया। पांच अगस्ट का वह दिन जिस दिन श्री राम जनभूमी पर राम लणा मंदिर निर्मान का सिला पूजन भूम पूजन करने के लिए माननी नरेंद दामुदर दास्मोदी जो द्याजी आये थे उस दिन विश्व के हिंदों को विश्वास हो गया कि अब रामला का भव्य मंदिर बनना प्रारम हो जाएगा और अटल विहारी वाजपी की बात उस दिन हम सब लोगों कश्मन हो रही थी प्रमानी असोख सिंगल जी जब वेलानता में मरणा सन नवस्था में थे उस समय एक बार वो अस्पताल से बाहर डाक्रों में कहां ठीक हो गए हैं लेकिन जब दुबारा फिर आये अस्पताल तो हम लोग मिनने के लिए गए और हमने पूछा था असोख स सिंगल जी ने कहा था वेदानती चिंता मत कीजे मैंने और देश की जनता ने एक ऐसे प्रधान मंत्री को गद्धी पर बैठाया जो हमारी और आपकी समस्त समस्याओं का सबाधान करेगा असोख सिंगल जी की वह बाद भी आज चरितार्त हो रही है कि हमारे देश के सब लो सरे सर्पर हम लोगे पकवड़ा मना रहे हैं सारे देश में नरेन मूधी चाहते हैं कि सब लोग साथ मां मिल कर रहे साथ में हिए और इसह की जनता को लेकर करके साथ में चले उस शंकल्प को पूरा करने के ल हमारे बीच में स्रीमती नीलम जी ने जो कारिक्रम आयोजित किया है इस कारिक्रम को देखकर मुझे बड़ी प्रसंता हो रहे हैं कि बाढ़ फिरितों को यहां पर भोजन वित्रण बस्त वित्रण और अनेक उपकरण की जोवेस्था और मास्त की जोवेस्था करें उसके विष्वाइब देलाता हों कि जैसे आपने 2014 में नरे नमोदी मीन भारत का प्रदान मंत्री बनाया चल रहे हैं और हम लोग चाहते हैं कि सामाजिक समरस्ता बनी रहे हैं महारत जी इस समय के साधुर संथ कोड़ा अंदोनित हैं चंपत्राय जी का एक बयान आया है कि इसकी माने दूद पिलाया है जो अधिया में उद्र ठाक्रे को आने से रोके मैंने अभी हमको अभी इसका सम प्रको बढ़ जाओरो यदीवाद कि समकत्राट में आया हैं चाहत बक्रे ?